नमस्कार दोस्तों, रसोई के ढेर सारे ऐसे काम होते हैं जिनसे हम जल्दी से जल्दी छुटकारा पाना चाहते हैं और छोटे-छोटे ऐसे काम बहुत सारे होते हैं जिनको हम अगर पहले से करके रखें ना तो हमारी काफ़ी सारी प्रिपरेशन अगर है तो कुकिंग में या बहुत सारी चीज़ों में, किचन के कामों में हमारा उतना टाइम नहीं लगता। मैं आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ ऐसे ही कुछ जुगाड़ जिससे आपके रसोई में पैसे भी बचेंगे, आपका समय भी बचेगा और आपको कुकिंग जो है या बाकी के काम जो हैं वो इंटरेस्टिंग लगेंगे, आपकी सेहत का भी ख्याल रखा जाएगा। तो ये वाले छोटे-छोटे से लाइफ हैक्स हैं, इनमें से कुछ हैक्स आप सबको I am sure ज़रूर पता होंगे, लेकिन आप होता है ना कि कई बारी हम लोग करते करते भूल जाते हैं, फिर कोई रिमाइंड कराता है तो हमें याद आ जाता है। तो वही चीज़ मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। कुछ ऐसे टिप्स ज़रूर हैं इसमें वीडियो में जो आपके लिए काफ़ी डेफिनेटली हेल्पफुल होने वाले हैं। तो वीडियो अगर कहीं पर भी पसंद आए ना तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहला टिप तो यही है कि मैं वेजिटेबल को, जब भी मेरे घर में वेजिटेबल आती है ना तो पूरे वीक की आती है और पूरे वीक की वेजिटेबल को स्टोर करने के लिए आपको प्रॉपर तरीका चाहिए होता है जिससे कि आपकी पूरी वेजिटेबल जो है वो पूरे वीक तक अच्छे से चले, कोई भी सड़े ना। उसमें बहुत सारी पत्तेदार सब्जियाँ होती हैं, बहुत सारी सब्जियाँ होती हैं, तो उनको मैं अलग-अलग तरीके से स्टोर करके रखती हूँ। तो देखिए, पहले कोरोना ने हमें ये बात बहुत सिखाई कि किसी भी वेजिटेबल को वॉश करना है, फिर अ, मतलब उसको अच्छे से स्टोर करके रखना है। तो मैंने सारी वेजिटेबल्स को वॉश कर लेती हूँ। स्टोर करने से पहले हल्का सा धूप में रख देती हूँ। आजकल तो धूप की ज़रूरत ही नहीं होती, 15-20 मिनट ही अगर आपने पानी निकाल दिया तो सूख जाता है। मटर को मैं नहीं रखती हूँ वॉश करके, मटर को पील करके रखती हूँ। जैसे कि ये टमाटर हैं, मैं इसको इसमें इस तरीके से स्टोर करके रख लेती हूँ। अनियन, गार्लिक और पटैटो के लिए ये मैंने कुछ बिन लिए हुए हैं, कई साल हो गए हैं, बहुत अच्छे से चल रहे हैं, मुझे कोई कंप्लेन नहीं है। ये मैंने ऑनलाइन ही परचेज़ किए थे और हाँ, एक मैंने वेबसाइट से लिया था गार्लिक वाला, क्योंकि मुझे ऑनलाइन पर गार्लिक का कंटेनर मिला नहीं था। तो देखिए, एक्स्ट्रा अनियन जो होती है ना तो उसको मैं इस तरीके की ओपन बास्केट में रखती हूँ। ये बहुत अच्छी बास्केट है, मैं कई तरीके से इसको यूज़ करती हूँ, डेकोर में भी, स्टोरेज में भी। और इसमें ना एक्स्ट्रा अनियन रखने से ना अनियन जल्दी ख़राब नहीं होती हैं। वैसे मेरे बिन्स जो हैं उसमें भी ख़राब नहीं होती है। और ये धनिया के लिए यानी कोरिएंडर लीव्स के लिए, और ये गाजर जो है उसको मैं इस तरीके से छोटे-छोटे मैंने डब्बे लिए थे ऑनलाइन, उसमें मैं स्टोर करती हूँ। मटर को हमेशा ही पील करके मैं स्टोर कर लेती हूँ। तो इस तरीके से पहले प्रॉपर तरीके से आप ऑर्गेनाइज़ करके अगर कहीं पर भी स्टोर करेंगे तो देखने में अच्छा लगेगा। थोड़ी देर का टाइम होता है, लेकिन फिर पूरे वीक के लिए आपकी वेजिटेबल भी बहुत अच्छे से फ्रेश रहती हैं। दूसरी चीज़ ये है कि आपको ढूँढने में दिक्कत नहीं होती है, निकालने में कोई दिक्कत नहीं होती है।
अच्छा, जो अनियन पोटैटो गार्लिक है उसको स्टोर करने के लिए मैं यूटिलाइज़ करती हूँ अंडर द सिंक एरिया का। तो ये एरिया का आधा पार्ट में तो सिंक लगा, मतलब लगा होता है ना पाइप, आधा पार्ट बिल्कुल भी क्लीन होता है। तो जो ड्राई एरिया रहता है, वैसे तो पूरा ही ड्राई रहता है, वहाँ के साइड में मैंने एक अलग से शेल्फ़ लगाई है और उसके ऊपर मैं रख देती हूँ अपने अनियन पोटैटो और गार्लिक को, तो निकालने में ईजी रहता है। इसके बाद में बारी आ जाती है ग्रीन चिली की। काफ़ी सारी ग्रीन चिली हमारे घर में होती है, मेरे घर में कम खाई जाती है, तो मैं क्या करती हूँ उसको ना डंडियाँ निकाल करके धूप में सुखा लेती हूँ और इसका पाउडर बना लेती हूँ। तो ये क्या होता है कि अगर जैसे किसी भी चीज़ में आपको हल्की मिर्ची डालनी होती है।
अच्छा
दोस्तों आपको पॉलीथिन की एक बात बताती हूँ। इस तरह की पॉलीथिन जब भी हम ग्रॉसरी शॉपिंग करते हैं या फिर वेजिटेबल वगैरह शॉपिंग करते हैं ना, तो काफ़ी सारी वेज पॉलीथिन इकट्ठा हो जाती हैं। इससे पहले मैं क्या करती थी, अपने गार्बेज बैग के लिए इस तरीके की पॉलीथिन का यूज़ करती थी, लेकिन आप देखेंगे कि बहुत सारी पॉलीथिन ना चाहते हुए भी हमारे पास इकट्ठी हो ही जाती हैं और इन पॉलीथिन को हम क्या करते हैं, डस्टबिन में डिस्कार्ड कर देते हैं। तो अभी मैंने क्या करना शुरू किया है, काफ़ी टाइम से आती है ना मार्केट से किसी भी सामान के साथ में, उनको फेंकती नहीं हूँ, उसी के अंदर गार्बेज वगैरह गार्बेज रखने के लिए। इससे क्या होता है, अनवांटेड पॉलीथिन या प्लास्टिक हम अपनी मदर अर्थ के ऊपर नहीं इकट्ठा कर रहे हैं, उन्हीं प्लास्टिक की पॉलीथिन को रिसाइकल कर रहे हैं और दोबारा से यूज़ में ले लेते हैं। मैं तो कई बारी क्या करती हूँ, जैसे जितने भी लोकल वेंडर होते हैं ना जो आते रहते हैं, हॉकर जो होते हैं, उनको मैं दे देती हूँ कि उनको नई ना खरीदनी पड़े। मेरी तरफ से जो भी प्लास्टिक को कम करने में सहयोग हो सकता है वो मैं अपनी तरफ से ये छोटे-छोटे से इनिशिएटिव लेने की कोशिश करती हूँ। जानती हूँ इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, लेकिन कुछ तो कम होगा। तो किचन में लगी हुई चिमनी में ग्रीस काफ़ी जम जाता है, उसको क्लीन करने के लिए इस तरीके के स्पॉन्ज वाइप का यूज़ तो किया ही जाता है। मैं इससे पहले ना नैपकिन का यूज़ करती थी, लेकिन रिसेंटली मैंने कुछ छोटे-छोटे से कपड़ों को कट करके इस तरीके से अपने एक कैबिनेट में रखा हुआ है। और किचन की जो चिमनी होती है उसके ऊपर जितना भी ग्रीस जमता है या ऑयल वगैरह जमता है, उसको मैं इस मिस्टर मसल से क्लीन करती हूँ। और उसके बाद में छोटे-छोटे जो कपड़े के टुकड़े मैंने इकट्ठे करके रखे ना, उनसे क्लीन कर लेती हूँ चिमनी को। तो क्या होता है ना कि इन कपड़ों को बार-बार आपको वॉश नहीं करना पड़ता, बस छोटे-छोटे से टुकड़े मैंने कट करके रखे हुए हैं, इनसे अच्छे से वॉश करती, मतलब अच्छे से क्लीन करती हूँ और फिर इनको डिस्कार्ड कर देती हूँ, यानी कि फेंक देती हूँ। नैपकिन का खर्चा बच जाता है और बार-बार धोने का कपड़ों को झंझट भी ख़त्म हो जाता है। पहले कोटिंग तो मैंने इससे क्लीन कर दी और उसके बाद में जो नेक्स्ट कोटिंग होती है ना, वो मैं अपने जो स्पॉन्ज वाइप वाला वो क्लीनर है ना, मॉपिंग वाला कपड़ा, उससे क्लीन करती हूँ। साथ ही साथ जितनी भी किचन की टाइल्स होती हैं उसको भी मैं इसी क्लीनर से क्लीन कर देती हूँ। तो मेरी किचन चमकती रहती है और इसके ऊपर ना बहुत ज़्यादा ऑयल वगैरह जमने नहीं पाता है। रेगुलर क्लीनिंग से आपकी किचन में जब भी आपको डीप क्लीन करना होता है ना, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। तो समय समय पर कोशिश करती हूँ कि ये सफाई होती रहे। जैसे कभी कोई कोना मैंने किचन का साफ़ कर दिया, कभी कोई कोना साफ़ कर दिया, जैसे कभी टाइल्स साफ़ कर दी, कभी काउंटर टॉप साफ़ कर दिया, अच्छे से डीप क्लीन कर दिया, कभी कैबिनेट्स वगैरह साफ़ कर दी। और जो जार्स वगैरह होते हैं वो टाइम टाइम पर मैं जैसे ही खाली होते हैं उनको मैं साफ़ करती रहती हूँ। तो इस तरीके से कम मेहनत में और कम टाइम में आप ज़्यादा सफाई कर पाते हो। अच्छा, एक बहुत अच्छी टिप बता रही हूँ आपको। ये जैसे कि ग्रीन वेजिटेबल जो होती हैं, लीफी वेजिटेबल, वो तो हमारे सबके घरों में बनती हैं, लेकिन उसमें मिट्टी बहुत निकलती है, तो इनको हमें ना लगभग दो से तीन बार वॉश करना पड़ता है। अब जितनी भी बार वॉश करते हैं, आपने देखा होगा कि पानी ग्रीन कलर का निकलता है। तो पानी में जो जो ज़रूरी आयरन होता है ना हरी सब्जियों का, वो भी ग्रीनरी के साथ में चला जाता है। तो हम क्या करते हैं, इस पानी को हम फेंक दिया करते हैं, है ना। तो आगे से आप भी इसको इस तरीके से ट्राई करके देखिएगा। पहले तो आप लीफी वेजिटेबल के लिए बहुत अच्छा टिप सुनिए कि कभी भी अपनी लीफी वेजिटेबल कभी भी आप ब्लांच करें या बॉईल करें, उसके अंदर एक चम्मच, सिर्फ एक चम्मच शुगर डाल दीजिए। कोई भी शुगर आप जो भी यूज़ करते हैं वो शुगर डाल दीजिए, जैसे कि मैंने ब्राउन शुगर डाली है। और उसके बाद में इसको ब्लांच करें या बॉईल करें, आप देखेंगे कि आपका जो भी ग्रीन वेजिटेबल है, जैसे कि मेथी, पालक, जो भी सरसों वगैरह है, उसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होगा। जैसे कि होता है ना, अगर आप ज़्यादा बॉईल कर देते तो काला हो जाता है, तो वो काला नहीं होगा और वो ग्रीन ही रहेगा। दूसरा, उसको ब्लांच हल्का करें, बहुत ज़्यादा देर के लिए ना करें। और ये जो पानी होता है ना, ये ग्रीन वाला पानी जो होता है, इसको फेंकने की जगह अपने पौधों में देंगे ना, तो आपके पौधों के पत्ते जो रहेंगे वो काफ़ी ग्रीन रहेंगे। यानी कि जो पौधों में आयरन की कमी हो जाती है ना बहुत बार, जी हाँ, पौधों में भी आयरन की कमी हो जाती है, जिसके कारण पौधों के पत्ते जो होते हैं ना पीले पड़ जाते हैं, तो वो नहीं होगी। बस बातों बातों में मैंने अपनी जितनी भी मटर अभी मंडी से आई थी ना, उनको भी पील करके रख लिया। अब इनको स्टोर करने के लिए मैं क्या करती हूँ, एयर टाइट कंटेनर के अंदर पहले लगाती हूँ नैपकिन और उसके बाद में मैं अपनी मटर को मैं रखती हूँ इस तरीके से करके। और ये मेरा एक ऐसा कंटेनर है जिसमें मैं वैक्यूम अपना हिसाब से सेट कर लेती हूँ, तो इसमें ख़राब नहीं होती है मटर। अच्छा, आप लोगों से एक क्वेश्चन है, आप सब लहसुन या पालक किस तरीके से बनाते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा रेसिपी। मैं जिस तरीके से बनाती हूँ वो तो आप सबके साथ में शेयर कर चुकी हूँ मैं। जैसे भी आप बनाते हैं उसको इस तरीके से बना लीजिए पहले, और बनाने के बाद में उसमें अलग से एक तड़का लगाइएगा देसी घी का। देसी घी के अंदर आपने डालना है ज़ीरा, हींग और डालना है लहसुन, जो कि अपने लिए करना है श्रेड, यानी कि कद्दूकस से कद्दूकस कर लेना है। और उसके बाद में डालनी है थोड़ी सी हींग, थोड़ी सी लाल मिर्च और इसको लहसुन को थोड़ा सा ब्राउन होने देना है, काला नहीं करना, हल्का सा ब्राउन होने देना है। और अपनी लहसुनिया पालक की सब्ज़ी बनने के बाद में एक तड़का ऊपर से ये वाला लगाइए। हो सके तो इसमें लाल मिर्च भी ज़रूर डालिएगा, साबुत वाली, और फिर इसका टेस्ट देखिएगा कितना बढ़िया आता है। एक बार ट्राई कीजिएगा और अगर आपने ट्राई की है मेरी ये वाली रेसिपी, पहले मैं शेयर कर चुकी हूँ, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छा दोस्तों, इस बात से तो आप सभी एग्री करते होंगे ना कि आजकल के लाइफस्टाइल में हमारे खान पान की आदतें इतनी बिगड़ गई हैं कि हमें हेल्थ सप्लीमेंट लेना पड़ता है। और अगर आप प्रोटीन पाउडर का यूज़ करते हैं या प्रोटीन को एज अ सप्लीमेंट लेते हैं तो मार्केट में आप सबको पता होगा कि कितने कॉस्टली होते हैं और पता भी नहीं होता कि इसमें कितनी मात्रा में क्या मिला है या हमारी हेल्थ के लिए क्या बेनिफिशियल सच में है भी या नहीं। हम पैसा तो खर्च करते हैं लेकिन कितना बेनिफिट मिलेगा वो पता नहीं होता। तो चलिए आज बनाते हैं एक होममेड सा प्रोटीन पाउडर जिसमें हमें सबको पता है कि हम क्या मिला रहे हैं और इसके हेल्थ बेनिफिट कितने होंगे वो आप आगे देखिएगा। तो देखिए, इसके लिए मैंने क्या किया, एक ही मात्रा में सारा सामान लेना है। मैंने एक कटोरी लगभग प्लेन ओट्स लिए हैं, उनको अलग-अलग रोस्ट करना है वन बाय वन करके सारे ही इंग्रेडिएंट को। तो सबसे पहले मैंने एक कटोरी रोस्ट किए ओट्स जो कि लिए हमने प्लेन। उसके बाद में मैंने किया है बादाम को, वो भी मैंने एक कटोरी लिए हैं। और उसके बाद में लिए हैं काजू, वो भी एक ही कटोरी लिए हैं। आप कोई भी नाप ले सकते हैं। काजू लेने के बाद में मैंने लिए हैं इसके अंदर पंपकिन सीड, वो भी एक कटोरी लिए हैं। और आप इसके साथ में मेलन सीड्स का ज़रूर यूज़ करें। मेरे पास इस टाइम मेलन सीड्स नहीं थे, थोड़े ही थे तो मैंने थोड़े ही डाले हैं। साथ ही साथ चिया सीड्स भी ज़रूर डालें, उसके भी काफ़ी हेल्थ बेनिफिट्स हैं। तो चिया सीड्स भी मेरे पास नहीं थे तो वो मैंने दोनों ही चीज़ें स्किप कर दी हैं। वैसे स्किप भी कर सकते हैं लेकिन डालेंगे तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। वन बाय वन करके आपको सबको रोस्ट कर लेना है। और अभी मैंने लिया है ये लगभग दो चम्मच अलसी और लगभग आधा कटोरी पोस्तो यानी कि खसखस। इन दोनों को भी हल्का सा रोस्ट करना है और फ्लेम को बंद कर देना है। अच्छा, इन सभी चीज़ों को आपने देखा, हमने सबको एक एक करके रोस्ट किया है और बिल्कुल अलग-अलग रोस्ट किया है। और रोस्ट करने के बाद में सारी चीज़ों को तो हमने एक साथ इकट्ठा कर दिया है ठंडा होने। और जो पोस्तो है यानी कि खसखस है उसको हमने अलग से ठंडा करके मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिया है। अब एक कटोरी लिए है मैंने अखरोट और अखरोट को भी रोस्ट कर लिया है। ये है मेरे अलसी और पोस्तों को मैंने ग्राइंड कर लिया और ये वाला जितना भी सामान था इस सबको मैंने ठंडा करने के लिए दे दिया है। जब अच्छे से ड्राई ठंडा हो जाएगा तो ये थोड़ा सा क्रंची सा लगेगा। सभी चीज़ों को हमें बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस इनका कच्चापन निकल जाए, थोड़ा सा क्रंचीनेस आ जाए, ठंडा हो जाए, फिर इन सभी को एक साथ हमें एक मिक्सर ग्राइंडर में ट्रांसफ़र कर लेना है और इसको ग्राइंड करके एक बारीक पाउडर बनाना है। ग्राइंड करते समय थोड़ी सी शुगर भी मैंने मिक्स की थी इसमें और ध्यान ये रखना है कि एक साथ इसको नहीं चलाना है। हल्का हल्का चलाते हुए बार बार बंद करना है, बार बार स्विच ऑन करना है, बार बार ऑफ़ करना है। इस तरीके से आपका जितना भी मिक्सचर है उसमें ऑयल नहीं छूटेगा। बिल्कुल मिक्सचर पिस जाएगा अच्छे से, तो आप चाहें तो छान भी सकते हैं एक बारी। मैंने इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं मिलाई है जो कि मुझे अ, मतलब अच्छा ना लगे, इसलिए मैंने इसमें छाना नहीं है। अगर आप सीव कर लेंगे तो ये बिल्कुल बारीक पाउडर बन जाएगा। मुझे ऐसे ही पसंद है तो मैंने ऐसे ही इसको स्टोर कर लिया है थोड़ा सा ठंडा करने के बाद। अब आप इसको फ्रिज में रखिए और आप लगभग छः महीने तक इसको नॉन स्टॉप यूज़ कर सकते हैं और जब भी आपका ख़त्म हो जाए आप फिर से बना सकते हैं, है ना। छः महीने से एक साल तक अगर फ्रिज में रखेंगे तो इसकी शेल्फ़ लाइफ रहेगी। और इसको बनाना भी बहुत आसान है, बस आपने दूध को गर्म करना है। शुगर चूँकि हमने इसके अंदर मिलाई हुई है तो इसमें अलग से शुगर मिलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप और भी मिलाना चाहें तो अलग से मिला सकते हैं। एक से डेढ़ चम्मच प्रोटीन पाउडर मिलाइए और तैयार हो गया आपका एक प्रोटीन शेक। दोस्तों, आजकल के मौसम में ड्राइनेस बहुत ज़्यादा है, जो कि हमारे बालों के लिए भी नुकसानदायक है और हमारी बॉडी के लिए भी है। तो बालों में इतनी ड्राइनेस हो जाती है ना इस मौसम में कि हमें कुछ ना कुछ अच्छे स्प्रे की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि बालों में अगर आपके बाल ग्रे हो रहे हैं यानी प्रीमेच्योर ग्रेइंग हो रही है, उससे भी बचाव करता है, डेंड्रफ को, ड्राइनेस को दूर करता है, बालों में नई ग्रोथ को ये शुरू करता है। ये क्या चीज़ है, मैंने क्या किया है, एक हेयर स्प्रे बना रही हूँ और उसके लिए मैंने लगभग दो चम्मच मेथी को, जो पीला वाला मेथी दाना होता है ना, उसको मैंने पानी में रात भर के लिए भिगो करके रख दिया। सुबह को इसको लगभग दस मिनट तक के लिए पानी में बॉईल करूँगी, थोड़ा और पानी डाल करके, और उसके बाद में ठंडा करके इस पानी को स्प्रे बॉटल में भर लेना है और उससे स्प्रे करना है अपने पूरे बालों की जड़ों में। लगभग दो से तीन घंटे तक इस स्प्रे को अपने बालों में रखना है और उसके बाद में नॉर्मली वॉश कर लेना है। इसे अगर आप रेगुलर यूज़ करते हैं तो आपके बालों में प्री मेच्योर ग्रेइंग की प्रॉब्लम, ड्राइनेस, डेंड्रफ की प्रॉब्लम जो है वो सब दूर करेगा और बालों में नई ग्रोथ स्टार्ट करता है। मैंने काफ़ी टाइम से इसको यूज़ करना शुरू किया है और मुझे काफ़ी फ़र्क लगने लगा है अपने बालों में। तो इसको आप अगर इसके अंदर आप कलौंजी यानी कि नाइजिला सीड्स भी मिलाते हैं तो ये डबल इफ़ेक्टिव होता है। इस तरीके की कोई भी स्प्रे बॉटल लीजिए, उसके अंदर स्प्रे भर के रख लीजिए इस वाटर को। दोनों को सेम तरीके से ही आपको यूज़ करना है और फिर आप इसको यूज़ करके रिज़ल्ट मुझे ज़रूर बताएँ अगर आप इसको ट्राई करते हैं। होम रेमेडी है, कोई नुकसान नहीं देगी। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था। आशा करती हूँ आज का वीडियो आपके लिए ज़रूर कुछ ना कुछ हेल्पफुल ज़रूर रहा होगा। कौन सा टिप आपको ज़्यादा अच्छा लगा या क्या हेल्पफुल अच्छा लग, हेल्पफुल लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फ़िलहाल मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए BE Happy Be Active, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.